हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं जामिया मिलिया इस्लामिया के जो है स्पॉट एडमिशन्स के बारे में बात करने वाले हैं, स्पोर्ट के नहीं स्पॉट एडमिशन्स के। अब ये कब होते हैं इसको लेकर काफ़ी सारे बच्चों के जो है डाउट्स आ गए हैं कि स्पॉट एडमिशन जो है क्या है, कब होंगे, कैसे होंगे। चलिए मैं आपको इसमें जो है एक एक करके सारी चीज़ें समझा देता हूँ। सबसे पहले देखिए स्पॉट एडमिशन होता क्या है। स्पॉट एडमिशन जो होता है वो कब होता है, किन केसेस में होता है। पहली चीज़, जब भी किसी कोर्स का रिजल्ट आता है उसके बाद क्या होता है, उस कोर्स की तीन से चार लिस्ट रिलीज़ होती है। सबसे पहले जब तीन चार लिस्ट रिलीज़ हो जाती है और फिर भी अगर सीट्स वेकेंट रह जाती है या फिर उस कोर्स में कम कैंडिडेट्स ने अप्लाई किया होता है जिस वजह से उसकी सीटें जो है बहुत सारी बच जाती है, तो उसमें जो एडमिशन होते हैं वो फिर होते हैं डायरेक्ट स्पॉट के थ्रू एडमिशन होते हैं। नोटिस रिलीज़ करता है जामिया मिलिया इस्लामिया जो है नोटिस रिलीज़ करते हैं और नोटिस में जो है बताया जाता है कि कौन कौन से कोर्सेस है जिसमें एडमिशन जो है स्पॉट के थ्रू होगा। अप्रॉक्सीमेटली अगर हम बात करें तो 14 टू 18 कोर्सेस, ये 20 तक के कोर्सेज चले जाते हैं जिनमें एडमिशन स्पॉट के थ्रू होता है। ये वो कोर्सेस हैं जिसमें आपने एंट्रेंस दिया हो या नहीं दिया हो तब भी आप एडमिशन ले सकते हैं अगर आप एलिजिबल हैं, पर कंडीशन ये है कि आपने कोई ना कोई एक कोर्स का एंट्रेंस टेस्ट दिया होना चाहिए। पहला तो इन कोर्सेज में आता है। दूसरा क्या होता है, और भी सारे कोर्सेज में स्पॉट एडमिशन्स आता है, लेकिन उसमें सिर्फ वही बच्चे अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने उन कोर्स का एंट्रेंस दिया होता है। जैसे मान लीजिए B B A B com honours का स्पॉट एडमिशन आता है तो B B A B com honours वाले में सिर्फ B B A B com वाले ही बच्चे अप्लाई कर पाएंगे। ठीक है, तो स्पॉट में ऐसे होता है। सी यू एट के कोर्सेज में भी स्पॉट एडमिशन्स हुआ था, तो ये आपको ध्यान रखना है। लगभग जहाँ तक है ज़्यादातर कोर्सेज में स्पॉट एडमिशन्स के नोटिस जो है आ जाते हैं, तो आपको लास्ट तक अपडेट रहने की ज़रूरत है। रजिस्ट्रेशन कैसे करना होगा सब आपको जो है टाइम टू टाइम वीडियो बना के अपडेट कर दिया जाएगा। ठीक है, तो अब आपको थोड़ा स्पॉट को लेकर डाउट क्लियर हो गया होगा। अगर फिर भी आपका कोई डाउट बचा होगा आप कमेंट कर दीजिएगा, उस टॉपिक पे वीडियो बन जाएगी। Thank you.